विवी पैट की बात करी कि दस महीनों से समय हम माग रहे हैं तो सब विवी पैट की आपकी मांग है कि या इवी एम पर जो छेडखानी का आरोप अब तक विपक्ष लगाता है क्योंकि एवी एम पर सर चुनाव आयोगे ना सर्फ दिल्ली में बलकि देश भर में एक समबर 2023 को जब इंडिया जन बंदन की बैटक हुई नई दिल्ली में इस पर बात हुई और सभी ने ये कहा कि हमें यह नहीं कहना चाहिए कि हम एवी एम के एवी एम के खिलाफ हैं एलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन के खिलाफ हैं हम एलेक्ट्रोनिक वोटिंग मैन्यूपि मैनिपिलेशन के खिलाफ हैं और कई ऐसे मिसाल कई लोगों का अनुभाव हैं कई अलग अलग पार्टियों के नेताओं से अगर आप बात करेंगे वही कह रहे हैं कि यह मैनिपिलेशन का खत्रा है और मैनिपिलेशन किया गया है तो इसके लिए सुप्रीम कोट ने भी कहा था यह निए वरन नहीं पालिए पैट अन्होंने कहा था वीवी पैट कहा था हम बाद काक्षी नहीं करकिया अरेंडम सेंपल लेकर पांसफुस्टीयूर्ड ने कहा था तो हम चाहते हैं सव प्रदिशत कीजिए है उसमें आप ऊप्र को मशीन का इस्तिमाल कीजिए पर वी वीव पैट भी हो हम नहीं कि पेपर बैलेट में वापस जाए है हम कहरें इवियम इस्तिमाल कीजिए पर हंड़ेट परसेंट वीव पैट हो ताकि जो मद्दाता हैं उनको थोड़ा विश्वास हो कई लोगों में विश्वास नहीं है था मध्या प्रदेश में राजस्थान म लिए अभी तीन हजार चार हजार मार्जन से आर रही है बिल्कुल असंबव है नहीं परसक्शन हमने तो एविडिन्स दिया है एक मोटा सा हमने दस्तावेश तयार किया है जो हमने एलेक्शन कमिशन को भीजा है और हमने मांग की कि दस पंदरा मिनिट के लिए आप मिल ली उसमें क्या हर्जा बताई है हम बोलेंगे एलेक्शन कमिशन ऐसे बेठे रहेंगी ठीक है आ गया आपका मेमरेंडम भी मिल स्टडी बस उतना ही कहना है वह अपचारिकता अभी नहीं कर रही है ना